हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास class 11th का यूनिट नंबर सात का वीडियो नंबर नौ। तो बेटे ये सातवीं यूनिट का नौवां वीडियो है और इससे पहले आठ वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा, जहां आप यूनिट नंबर सात को पूरा पढ़ सकते हो, समझ सकते हो और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हो, जो एग्ज़ाम में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसी के साथ साथ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ नोट्स का लिंक भी मिल जाएगा और आप पीडीएफ नोट्स के लिए टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो kmdsaharanpur। तो देखते हैं आज का हमारा टारगेट क्या है। आज बेटे हमें पढ़ना है किसी अभिक्रिया के लिए Kc व Kp की गणना। मान लो कोई उत्क्रमणीय अभिक्रिया आपको दी गई है तो उस अभिक्रिया के लिए आप Kc और Kp इन दोनों के व्यंजक या इन दोनों के मान कैसे ज्ञात करोगे, द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम का प्रयोग करते हुए, ठीक है, और वियोजन की मात्रा का प्रयोग करते हुए, मोलों की संख्या का प्रयोग करते हुए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्टार्ट करते हैं एक एग्जाम्पल से। यहाँ लिखते हैं उदाहरण नंबर एक या एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट। मेरे साथ साथ लिखना, जहाँ आपको लगता है कि आप मेरे साथ साथ लिख सकते हो वहाँ लिखते रहा करो, और यदि लगता है कि अभी समझना पड़ेगा तो आप वीडियो को समझ लो पहले, और जहां आपको लगता है कि यहाँ तक का समझ में आ चुका है तो वहाँ फिर पॉज करके और फिर लिख लिया करो और फिर वीडियो को प्ले कर दिया करो, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। एक एग्जाम्पल लेते हैं हम, H two plus I two reversible two H I. लिखो H two plus I two reversible two H I, और ये भी गैसियस है। इस रिएक्शन के ऊपर लगाएंगे हम द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम। अब इस रिएक्शन में मैंने यहाँ लिखा है, देखो क्या लिखता हूं मैं, प्रारंभ, प्रारंभ में मोल, प्रारंभ में मोल, और फिर यहाँ लिखेंगे हम साम्य पर मोल, साम्य पर मोल। ये दो चीजें हमें सीखनी है कि प्रारंभ में मोलों की संख्या कितनी होगी और साम्य अवस्था जब अभिक्रिया में प्राप्त हो जाएगी तो मोलों की संख्या कितनी होगी, ठीक है।
तो प्रारंभ में मोलों की संख्या मान लो H2 के A मोल थे प्रारंभ में। हाइड्रोजन गैस के हमने बर्तन में कितने मोल लिए? A मोल। और आयोडीन गैस के हमने मोल लिए B बर्तन में, जिस बर्तन में आप रिएक्शन को चला रहे हो या स्टार्ट करनी है। हाइड्रोजन गैस के ए मोल लिए हैं, आयोडीन गैस के हमने लिए हैं बी मोल। और प्रारंभ में तो एच आई बना ही नहीं होगा, यानी टी बराबर जीरो पर जब रिएक्शन स्टार्ट नहीं होती है तो यहाँ क्या लिखेंगे हम? जीरो, यानी एच आई के मोल नहीं बने हैं, क्योंकि हम प्रारंभ में मोलों की संख्या देख रहे हैं। अभी तक रिएक्शन यदि स्टार्ट नहीं हुई है तो रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुई है तो प्रोडक्ट के मोलों की संख्या तो जीरो ही लेनी पड़ेगी। अब रिएक्शन स्टार्ट हो चुकी है और रिएक्शन स्टार्ट होकर साम्य अवस्था पर पहुंच चुकी है। साम्य अवस्था पर पहुंचने का मतलब कि अग्रिम अभिक्रिया का वेग विपरीत अभिक्रिया के वेग के बराबर हो चुका है। तो साम्य पर मान लो वियोजन की मात्रा x है, क्या है वियोजन की मात्रा x, मतलब A में से A मोल थे इसके और A में से टूट गए हैं x मोल, तो कितने बचे होंगे? A minus x. ध्यान से समझ लो जरा इस बात को। मैंने आपको कहा है कि हाइड्रोजन गैस के कितने मोल लिए थे हमने शुरू में? A मोल लिए थे, और A मोल में से कितने मोल टूट चुके हैं? X मोल टूट चुके हैं, यानी X मोलों ने अभिक्रिया में पार्टिसिपेट कर लिया है। समझ रहे ना, टूटने का मतलब कि कितने मोलों ने अभिक्रिया में भाग ले लिया है। मैंने आपको कहा कि इसके H2 gas के स्मॉल ए मोल थे और स्मॉल ए मोल में से X मोलों ने या X moles ने रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर लिया है, तो H2 के कितने मोल बचेंगे? भाई A थे और X ने रिएक्शन में हिस्सा ले लिया तो बचे कितने? A minus x. तो हमने साम्य पर मोलों की संख्या लिखी है। हाइड्रोजन गैस के शुरू में तो थे A मोल और अब साम्य अवस्था पर इसके कितने मोल हैं? A minus x, क्योंकि X मोलों ने रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर लिया है। इसी तरीके से इसके कितने मोल थे आयोडीन के? स्टार्टिंग में B मोल थे और इसके भी X मोल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि सर जब A के X मोल ने रिएक्शन में हिस्सा लिया है तो B के भी X मोलों ने ही रिएक्शन में हिस्सा क्यों लिया है, क्या कारण है इसका? इसका कारण पता क्या है? इसका कारण यह है कि यदि आप अभिक्रिया को पढ़ना जानते हो, रिएक्शन को पढ़ना जानते हो, तो रिएक्शन से हमें साफ पता चल रहा है कि एक मोल हाइड्रोजन एक मोल आयोडीन से क्रिया करता है तो दो मोल एच आई बनते हैं। तो एक्स मोल यदि इसके रिएक्शन में हिस्सा ले रहे हैं तो इसके भी एक्स ही मोल लेंगे और इसके कितने बनेंगे, दो एक्स। देखो एक मोल हाइड्रोजन एक मोल आयोडीन से क्रिया करके दो मोल एच आई बनाता है, तो एक्स मोल इसके टूटे तो इसके भी एक्स ही मोल टूटेंगे, क्योंकि एक मोल एक मोल के साथ रिएक्शन करता है, तो इसके एक्स मोल टूटे तो इसके भी एक्स ही टूटेंगे। और इसके कितने बनेंगे, जब एक मोल एक मोल से रिएक्शन करता है तो दो बनते हैं, तो एक्स मोल एक्स मोल से रिएक्शन कर रहा है तो कितने बनेंगे, दो एक्स। तो यहाँ एच आई के मोलों की संख्या होगी दो एक्स, इनके तो हमने माइनस किए हैं एक्स और एक्स, और यहाँ सीधा दो एक्स लिख दिया। कारण पता क्या है, माइनस करने का मतलब है कि रिएक्शन में हिस्सा ले रहे हैं ए में से एक्स मोल, बी में से एक्स मोल, तो इतने बचेंगे ना, इतने बचेंगे ना, और इसमें घटाने की तो कोई आवश्यकता ही नहीं है, इसके तो स्टार्टिंग में जीरो मोल थे और दो एक्स मोल बने हैं, इसका मतलब रिएक्शन का प्रोडक्ट है ये, ठीक है। तो ये हमने मोलों की संख्या लिख ली यहाँ साम्य अवस्था पर, और आपको पता होना चाहिए कि यहाँ जो x है ना, x वो वियोजन की मात्रा है। X क्या है, वियोजन की मात्रा। लिख लेते हैं चलो यहाँ, जहाँ x, जहाँ x बराबर वियोजन की मात्रा, वियोजन की मात्रा की वियोजन की मात्रा का मतलब यह है कि कितने मोल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। अब यदि मैं आपको कह दूं कि बर्तन का आयतन वी लीटर है, यदि बर्तन का आयतन, जिस बर्तन में हम रिएक्शन को चला रहे हैं, मान लो उस बर्तन का आयतन है वी लीटर, कितना है वी लीटर, तो आप द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम लगा सकते हो। पर द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम लगाने से पहले आपको सक्रिय द्रव्यमान इनके पता होने चाहिए। यदि मैं कहूँ हाइड्रोजन का सक्रिय द्रव्यमान बताओ कैसे निकलेगा, तो सक्रिय द्रव्यमान का मतलब मोल प्रति लीटर, साम्य पर मोल कितने हैं हाइड्रोजन के, ए माइनस एक्स, ये तो हो गए मोलों की संख्या, बटे आयतन लीटर में कितना है आयतन बर्तन का वी, तो ये तो हो गए हाइड्रोजन गैस के मोल। इसी तरीके से आप आयोडीन के भी तो मोल निकाल सकते हो, सॉरी आयोडीन का भी तो सक्रिय द्रव्यमान निकाल सकते हो। ये हमने जब बड़े ब्रैकेट में बंद कर दिया तो इसका मतलब क्या है, सक्रिय द्रव्यमान। और सक्रिय द्रव्यमान निकालने का तरीका है मोलों की संख्या बटे आयतन लीटर में। आयोडीन के मोलों की संख्या कितनी है बताओ, आयोडीन के मोलों की संख्या साम्य पर मोल आयोडीन के कितने हैं, बी माइनस एक्स, मोलों की संख्या बटे आयतन लीटर में।
देखो हमने लिख रखा है बर्तन का आयतन कितना है, वी लीटर। इसी तरीके से यहाँ क्या है, ये एच आई, एच आई का भी सक्रिय द्रव्यमान आप निकाल सकते हो। एच आई का सक्रिय द्रव्यमान साम्य अवस्था पर एच आई के कितने मोल हैं, दो एक्स, और बर्तन का आयतन कितना है, वी लीटर। भाई हाइड्रोजन गैस, आयोडीन गैस और एच आई गैस, ये तीनों गैसें कहाँ हैं, उस वी लीटर के बर्तन में ही तो है ना। अब लगाओ द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम। द्रव्य अनुपाती, द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम से यदि आप द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम से चलोगे तो आपको पता है कि इस अभिक्रिया के लिए आप Kc का मान निकाल सकते हो, साम्य स्थिरांक का। Kc is equal to क्या बनेगा, एच आई के सक्रिय द्रव्यमान की घात दो, एच आई के सक्रिय द्रव्यमान की घात दो अपॉन एच टू का सक्रिय द्रव्यमान, एच टू का सक्रिय द्रव्यमान इंटू आई टू का सक्रिय द्रव्यमान। अब आप इसमें वैल्यू तो पुट कर दोगे, देखो वैल्यू पुट करते हैं, यहाँ लिखते हैं Kc is equal to H I के सक्रिय द्रव्यमान की घात दो, एच आई कितना है टू एक्स अपॉन वी, तो टू एक्स अपॉन वी की घात दो, टू एक्स अपॉन वी की घात दो को ऐसे लिख दूं क्या, देखना जरा, घात दो ना लिख के मैंने दो बार इसे लिख दिया, कोई दिक्कत तो नहीं है। अपॉन एच टू का सक्रिय द्रव्यमान कितना है, एच टू का है A minus X upon V, A minus X upon V गुणा आई टू का सक्रिय द्रव्यमान कितना है, B minus X upon V, B minus X upon V. अब आपको पता है कि ये वी जो हैं ये कैंसिल हो जाएंगे चारों, हमारे पास बचेगा Kc is equal to दो दूनी चार एक्स की एक्स में गुणा X square upon A minus X into B minus X. तो ये फार्मूला निकालने के लिए आता है पेपर में। ये हमने क्या किया है, द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम के आधार पर और वियोजन की मात्रा के आधार पर और प्रारंभिक मोलों की संख्या के आधार पर हमने निकाला है साम्य स्थिरांक Kc का व्यंजक या सूत्र। आपको इसमें पता होना चाहिए कि Kc क्या है, साम्य स्थिरांक है सांद्रता के आधार पर, equilibrium constant on the basis of concentration.
X क्या है? वियोजन की मात्रा। देखो ए मोल में से कितने मोल टूटते हैं, बी में से कितने मोल टूटते हैं, वो है X, ठीक है। ए क्या है? ए है H2 के प्रारंभ में मोलों की संख्या A, और I2 के प्रारंभ में मोल कितने थे? B। तो A और B भी आपको पता है क्या है, ठीक है। तो इस तरह आप Kc निकाल सकते हो। अब हमें Kp भी निकालना है, तो Kp के लिए मैंने आपको एक फार्मूला बताया था, जब मैंने आपको बताया था Kc तथा Kp में संबंध, तो आपको पता है Kp is equal to Kc into R T की घात डेल्टा एन, ये बताया था ना फार्मूला। डेल्टा एन आपको पता ही है क्या होता है। डेल्टा एन का मतलब होता है उत्पाद के मोलों की संख्या माइनस अभिकारकों के मोलों की संख्या। तो ये हो जाएगा K P is equal to K C into R T की घात, उत्पाद के कितने मोल हैं? दो, और ये भी एक और एक दो, तो दो में से दो गया जीरो, तो यहाँ घात जीरो ही तो लगेगी। इसका मतलब के पी बराबर हो जाएगा किसके? के सी के, क्योंकि किसी भी संख्या की घात जीरो लिखते हो तो उसका मतलब होता है वन। तो K P is equal to K C. तो यदि कोई पूछता है के पी का फार्मूला बताओ, तो हम वही लिखेंगे जो के सी का फार्मूला है, four x square upon A minus x into B minus x. ये आया फार्मूला किसका? के पी का। तो इस तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए। आपको यदि कोई भी रासायनिक अभिक्रिया दी गई है तो उस अभिक्रिया के लिए आपको निकालना आना चाहिए Kc और Kp दोनों के मान, ठीक है। ये फार्मूले इस तरह निकालने आने चाहिए। अच्छा, जल्दी से पॉज करके लिखो, फिर मैं एक दो एग्जाम्पल और बताता हूँ आपको बढ़िया बढ़िया से। लिखो बेटे जल्दी। लिख लिया? ठीक है। तो आपको इसमें एक बात ध्यान रखनी है कि आप उत्क्रमणीय अभिक्रिया के लिए ही निकाल सकते हो, पता है ना इस बात का भाई। किसी भी रिवर्सिबल रिएक्शन की खासियत होती है कि साम्य स्थिरांक उसी का निकलता है, चाहे आप निकाल लो Kc और चाहे निकाल लो Kp। और एक चीज़ का ध्यान और रखना है आपको कि आपको जो भी अभिक्रिया दी गई है उस अभिक्रिया के प्रारंभ में मोलों की संख्या जरूर लिखनी है, यानी t बराबर जीरो पर, समय बराबर जीरो पर। प्रारंभ में मोलों की संख्या का मतलब पता क्या होता है कि जब रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुई थी उस समय आपने अभिकारकों के कितने मोल बर्तन में भरे थे, कितने मोल बर्तन में आपने डाल रखे थे जब रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुई थी, वो होता है प्रारंभ में मोलों की संख्या, या t बराबर जीरो, यानी जीरो समय पर मोलों की संख्या। और जब रिएक्शन स्टार्ट हो जाती है तो आपको इस बात का तो पता है कि प्रारंभ में अग्रिम अभिक्रिया का वेग अधिक होता है, विपरीत का कम।
पर कुछ समय बाद एक अवस्था ऐसी आ जाती है जब अग्र तथा पश्च अभिक्रियाओं के वेग बराबर हो जाते हैं। उस अवस्था को हम कहते हैं रासायनिक साम्य अवस्था। और रासायनिक साम्य अवस्था पर भी आपको मोलों की संख्या निकालनी होती है, अभिकारकों की और उत्पादों की। और जब साम्य अवस्था पर आपको मोलों की संख्या पता चल जाती है तो मोलों की संख्या को भाग कर दो आयतन से, तो सभी अभिकारकों और उत्पादों के सक्रिय द्रव्यमान आपको मिल जाते हैं। और जब सबके सक्रिय द्रव्यमान आपको मिल जाएंगे, फिर आप लगाओगे द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम और Kc का मान निकाल लोगे, और फिर Kc की मदद से आप निकाल लोगे Kp का मान। जैसे एक एग्जाम्पल और देखते हैं, चलो एक एग्जाम्पल है, लिख लो यहाँ example number second. Example number second, PCl5 gaseous reversible PCl3 gaseous plus Cl2 gaseous। इस रिएक्शन के बारे में बात कर रहे। चलो मैं यहां लिखता हूं, प्रारंभ में मोल, प्रारंभ में मोल तो यहां लिखेंगे और यहां लिखेंगे साम्य पर मोल। प्रारंभ में मोल लिखने हैं और साम्य पर मोल लिखने हैं। देखो कैसे, मान लो हमने इसके ए मोल लिए प्रारंभ में, तो आपको पता है कि रिएक्शन तो स्टार्ट हुई नहीं होगी, तो इसके भी जीरो मोल बन रहे होंगे और इसके भी जीरो। अब जब रिएक्शन स्टार्ट हो चुकी है और साम्य अवस्था पर पहुंच चुकी है, तो मैंने कहा कि इसके टूट गए हैं एक्स मोल, तो कितने बचे ए माइनस एक्स। रिएक्शन को पढ़ना सीखो ध्यान से। जब इसका एक मोल टूटता है तो एक मोल इसका बनता है, एक मोल इसका बनता है। इसके कितने मोल टूटे हैं एक्स, तो एक्स मोल इसके बनेंगे और एक्स मोल ही इसके बनेंगे। बस इस चीज़ को समझना सबसे मेन है। सबसे मेन बात यही है कि किस तरीके से, कभी भी ऐसा नहीं करना कि x प्लस एक्स सर यहाँ तो टू एक्स टूटने चाहिए थे। भाई ये गणित का कोई जोड़ का सवाल तो है नहीं। रासायनिक अभिक्रिया में जो आपके रस समीकरण मितीय गुणांक होते हैं ना, उन्हें पढ़ो। इसके पहले क्या है एक, और यहाँ भी एक है और यहाँ भी एक है, है ना। जहाँ कुछ नहीं लिखा हुआ वहाँ एक ही तो होगा। यानी एक मोल PCl5 का जब टूटता है ना, तो एक मोल तो बनता है PCl3 का और एक मोल बनता है Cl2 का।
अब इसके कितने मोल टूटे हैं यहाँ? यहाँ टूटे हैं इसके एक्स मोल, तो इसके भी PCl3 के भी एक्स मोल बनेंगे और इसके भी एक्स। जब एक के टूटने पर एक इसका एक इसका बनेगा तो दो मोल के टूटने पर दो इसके दो इसके बनेंगे। तीन मोल यदि इसके टूटते हो तो तीन इसके तीन इसके बनेंगे। चार मोल टूटेंगे इसके तो चार इसके चार इसके बनेंगे। कितने मोल टूटे इसके? एक्स, तो एक्स इसके बने एक्स इसके बने। ठीक है, अब आप क्या करोगे, मोलों की संख्या आपको पता चल गई। अब मैं यूं कहूँगा यदि यदि जिस बर्तन में रिएक्शन चल रही है, यदि बर्तन का आयतन, मान लो आपका जो बर्तन है उसका आयतन है वी लीटर, वी लीटर का बर्तन है, तो आप इनके सक्रिय द्रव्यमान निकाल लो। PCl5 का सक्रिय द्रव्यमान कैसे निकलेगा बताओ? मोलों की संख्या, मोल कितने हैं इसके साम्य अवस्था पर A माइनस एक्स और आयतन लीटर में V, ठीक है, इसके मोल इतने हैं A माइनस एक्स, मोल प्रति लीटर ही तो होता है सक्रिय द्रव्यमान। इसी तरीके से PCl3 का निकाल लो आप सक्रिय द्रव्यमान, PCl3 का कैसे निकलेगा? PCl3 के मोल कितने हैं x और बर्तन का आयतन कितना है V लीटर का बर्तन है, क्योंकि गैस तो पूरे बर्तन में ही घूमती है ना, चाहे वो PCl5 gas हो चाहे PCl3 हो। इसी तरीके से आप Cl2 gas का निकाल लो सक्रिय द्रव्यमान, Cl2 के कितने मोल हैं x और बर्तन का आयतन कितना है V लीटर. तो तीनों गैसों का सक्रिय द्रव्यमान हमने निकाल लिया। अब चलेंगे हम द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम से। द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम से यदि आप द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम से चलोगे और Kc का सूत्र बनाओगे इस अभिक्रिया के लिए, तो ऊपर क्या लिखूंगा मैं, PCl3 का सक्रिय द्रव्यमान गुणा Cl2 का सक्रिय द्रव्यमान अपॉन, अपॉन में क्या लिखा जाएगा, PCl5 का सक्रिय द्रव्यमान। ठीक है, अब आप क्या करोगे, इन सब की वैल्यू पुट करोगे। यहाँ करते हैं, चलो वैल्यू पुट। PCl3 का कितना है सक्रिय द्रव्यमान, x upon V, x upon V into Cl2 का कितना है, ये भी x अपॉन वी है, अपॉन PCl5 का कितना है, a minus x upon V, a minus x upon V. अब एक v से तो एक v कैंसिल हो जाएगा, इस v को तो नीचे आना पड़ेगा ना, तो Kc is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ लिख लेते हैं Kc is equal to क्या हो जाएगा, Kc का फार्मूला x की x में मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स स्क्वायर, तो यहाँ तो लिख दिया हमने एक्स स्क्वायर अपॉन A minus x है नीचे, देखो ये क्या है, ए माइनस एक्स, और इसके गुणा में क्या आ जाएगा, v, x square upon upon a minus x into v. तो ये होगा Kc का फार्मूला। अब मुझे यूँ बताओ कि इस फार्मूले में आपको सारी चीज़ें पता है ना, क्या है बताओ जरा। Kc का मतलब क्या है, साम्य स्थिरांक सांद्रता के आधार पर। X क्या है, वियोजन की मात्रा, कि कितने मोल टूटे थे, ठीक है, रिएक्शन में कितने मोल ने पार्टिसिपेट किया है। A क्या है, A है, देखो ये है ना A, PCl5 के प्रारंभ में कितने मोल आपने लिए थे, वो है A। X बताई दिया क्या है, और V क्या है, बर्तन का आयतन, जिस बर्तन में आप रिएक्शन को चला रहे हो। अब देखो यदि आपको निकालना है Kp का, तो आपको फार्मूला तो याद है, Kp is equal to Kc into R T की पावर डेल्टा एन, सिखाया था ना ये फार्मूला। तो ये हो जाएगा Kp is equal to Kc into R T की पावर, देखो जरा कितने मोल हैं, एक और एक दो, दो में से एक घटाओगे तो क्या आ जाएगी घात एक। पता है ना डेल्टा एन कैसे निकलता है, उत्पादों के मोलों की संख्या माइनस अभिकारकों के मोलों की संख्या। तो ये हो जाएगा Kp is equal to Kc की जगह क्या लिखूं, ये formula x square upon A minus x into V, और यहाँ इंटू में ही लिख दो आप आर टी। लो ये फार्मूला आ गया आपका Kp का, ठीक है, घात एक थी ना आर टी की। तो इस तरीके से Kc और Kp के फार्मूले आपको निकालने आने चाहिए। जल्दी से पॉज करके लिखो, मैं एक और बताता हूँ आपको एग्जाम्पल बहुत अच्छा। पॉज करके लिखो, लिख लिया, ठीक है। यदि आपको समीकरण पढ़नी आती है ना, केमिकल इक्वेशन यदि पढ़नी आती है, रासायनिक अभिक्रिया की समीकरण, तो कोई दिक्कत नहीं होगी बिल्कुल भी। मतलब आप रस समीकरण मितीय गुणांकों को समझते हो। अब कुछ बच्चे तो इस नाम से ही डरते हैं बहुत ज़्यादा, जब रस समीकरण मितीय गुणांक शब्द का प्रयोग करता हूँ मैं। रस समीकरण मितीय गुणांक नाम ही खतरनाक है, वैसे अपने आप कुछ नहीं है उसमें खतरनाक। भाई रस समीकरण मितीय गुणांक का मतलब होता है कि जो रासायनिक अभिक्रिया लिखी होती है ना आपकी, उस रासायनिक अभिक्रिया में जो अभिकारक और उत्पाद होते हैं उनके पहले जो मोलों की संख्या लिखी होती है ना, उन्हें कहते हैं रस समीकरण मितीय गुणांक या स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। और कुछ नहीं है, बस अभिक्रिया में रस समीकरण मितीय गुणांकों का प्रयोग आपको पता होना चाहिए कि इन्हें किस तरीके से इस्तेमाल करना है।
चलो एक और करते हैं एग्जाम्पल। लिखो example number third, example number third, N two gaseous plus three H two gaseous reversible two N S three gaseous. इस रिएक्शन से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मैं यहाँ लिखता हूँ प्रारंभ, प्रारंभ में मोल, प्रारंभ माने टी बराबर जीरो पर, और यहाँ लिखेंगे हम साम्य पर मोल। मान लो N2 के ए मोल लिए थे आपने और इसके लिए थे बी मोल, तो इसके जीरो बनेंगे। अब थोड़ा ध्यान से समझ लेना, इस अभिक्रिया में यहाँ एक मोल है, यहाँ तीन मोल है और यहाँ है दो मोल, इसलिए इससे आपको सीखने को मिलेगा बहुत कुछ। मैंने आपको कहा कि हमने अभिक्रिया में N2 के कितने मोल लिए हैं स्टार्टिंग में, ए मोल, हाइड्रोजन गैस के कितने मोल लिए हैं, बी मोल। तो प्रारंभ में तो इसके जीरो मोल ही बनेंगे क्योंकि रिएक्शन अभी स्टार्ट नहीं हुई है। अब रिएक्शन स्टार्ट हो चुकी है और स्टार्ट होकर साम्य अवस्था पर पहुंच चुकी है, और यदि रिएक्शन स्टार्ट होकर साम्य अवस्था पर पहुंच चुकी है तो मैं कहूँगा कि मान लो इसके एक्स मोल टूटते हैं तो कितने बचेंगे, ए माइनस एक्स। यदि N2 के, N2 के नीचे आना चाहिए ये चीज़ें, मैं थोड़ा इधर लिया है ना, इसके नीचे लिखना चाहिए आपको। यदि इसके एक्स मोल टूटते हैं तो इसके कितने टूटेंगे, बी में से कितना घटाऊं बताओ, मैं बताओ कितना घटाऊं बी में से, कमेंट में लिखो आप कि बी में से कितना घटाना चाहिए। पॉज करके वीडियो को सोचो कितना घटाना चाहिए, फिर सीखने को मिलेगा। देखो यूं बताओ, अभिक्रिया की समीकरण को जब हम पढ़ते हैं तो हमें एक बात पता चलती है कि जब इसका एक मोल रिएक्शन में टूटता है तो इसके तीन मोल टूटते हैं। रिएक्शन में टूटने का मतलब होता है अभिक्रिया में भाग लेना, रिएक्शन में पार्टिसिपेट करना। जब भी मैं बोल, बोलता हूं ना कि इसका इतने मोल टूटे, इसके इतने टूटे, तो टूटने का मतलब रिएक्शन में इतने मोल्स ने पार्टिसिपेट कर लिया है, ये होता है टूटने का मतलब। भाई एक मोल जब इसका रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है तो उस समय इसके कितने मोल करते हैं रिएक्शन में पार्टिसिपेट, तीन मोल। तो इसका एक मोल इसके तीन मोल से रिएक्शन करके इसके दो मोल बनाता है। तो इसका एक मोल जब रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है तो इसके तीन करते हैं। यदि इसके दो मोल करते रिएक्शन में पार्टिसिपेट, इसके दो तिया छः मोल करते रिएक्शन में पार्टिसिपेट, और यहाँ बनते चार मोल।
इसके जस्ट डबल मोल बनते हैं। जब इसका एक मोल रिएक्शन में हिस्सा कर लेगा तो इसके तीन मोल लेंगे, तो इसके एक्स मोल ने रिएक्शन में हिस्सा लिया है तो इसके तीन गुने मोल रिएक्शन में हिस्सा लेंगे। तो बी में से हम घटाएंगे तीन एक्स, क्या घटाएंगे? तीन एक्स। बस ये बात समझनी है आपको। यदि ये बात समझ में आती है ना तो कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा इस तरह का। देखो यहाँ रिएक्शन से पता चला है जब इसका एक मोल रिएक्शन में हिस्सा ले रहा तो इसके तीन मोल ले रहे हैं, तो इसके एक्स मोल ने हिस्सा लिया तो इसके तो यार ऑटोमेटिकली तीन मोल हिस्सा लेंगे, सॉरी तीन एक्स मोल हिस्सा लेंगे। और जब इसका एक मोल तीन मोल से रिएक्शन करता है तो दो मोल बनते हैं, तो एक्स मोल ने तीन एक्स से रिएक्शन करी तो कितने बने होंगे? दो एक्स। इसके कितने मोल बने होंगे? दो एक्स। अब आप लिख दो, यदि आपका जो बर्तन है ना, बर्तन जिसमें रिएक्शन चल रही है, यदि बर्तन का आयतन, यदि बर्तन का आयतन मान लो वी लीटर है, कितना है? वी लीटर का आपका बर्तन है, तो आप सक्रिय द्रव्यमान निकाल लो। N2 का सक्रिय द्रव्यमान कैसे निकलेगा बताओ? N2 के साम्य अवस्था पर मोल A माइनस एक्स और बर्तन कितने लीटर का है? वी लीटर का। इसी तरीके से आप H2 का निकाल लो सक्रिय द्रव्यमान। H2 का सक्रिय द्रव्यमान कैसे निकलेगा? मोल थे इसके साम्य अवस्था पर बचे हुए B माइनस थ्री एक्स, क्योंकि B में से तीन एक्स ने तो रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर लिया था और V लीटर का हमारे पास बर्तन है। अब क्या बचा? N S three. N S three का भी निकाल लो आप सक्रिय द्रव्यमान, कैसे निकलेगा? एन एस थ्री के कितने मोल हैं साम्य अवस्था पर ये लिखे हुए हैं दो एक्स और बर्तन का आयतन है वी लीटर। अब लगाओ आप द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम, द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम। तो द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम से यदि आप चलोगे और साम्य स्थिरांक Kc का मान निकाल लोगे तो आप कैसे निकाल लोगे? इस अभिक्रिया को देखो, NH3 के सक्रिय द्रव्यमान की घात दो, देखो दो मोल है इसलिए दो लगाइए घात, अपॉन N2 का सक्रिय द्रव्यमान N2 H2 के सक्रिय द्रव्यमान की घात तीन, तीन मोल है ना इसके। अब इसमें हम वैल्यू पुट करेंगे, जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो यही कर दूं वैल्यू पुट। यहाँ NH3 का कितना है, NH3 का सक्रिय द्रव्यमान ये निकाला था टू एक्स अपॉन वी, ये तो हो गया NH3 का, अपॉन N two का कितना है, A minus X upon V, A minus X upon V into H two का कितना है भाई, एन एच थ्री के सक्रिय द्रव्यमान की घात दो भी तो है, तो इसे दो बार लिख दूं टू एक्स अपॉन वी, या फिर इसका कर दो स्क्वायर। एच टू की करनी है घात तीन, एच टू का सक्रिय द्रव्यमान है बी माइनस तीन एक्स अपॉन वी, और इस पूरे की घात तीन है तो यहाँ भी घात तीन लिख दूं और यहाँ भी तीन लिख दूं, ठीक है ना। अब देखो क्या होगा भाई, एक दो, दो वी से दो वी कट जाएंगे और यहाँ एक बचेगा, तीन में से दो काट दिए मैंने, एक तो यहाँ बचा है, एक यहाँ बचा है, ठीक है, समझ में आ रही ना बात। मैंने एक वी छोड़ दिया है यहाँ। अब क्या बना हमारे पास फार्मूला देखो, Kc is equal to दो दूनी चार, चार एक्स स्क्वायर तो ऊपर लिखेंगे हम, चार एक्स स्क्वायर अपॉन नीचे क्या बचा है, ये वी तो गया, ए माइनस एक्स तो एक बचा है, ए माइनस एक्स ये लिख दिया ए माइनस एक्स, और ये बी माइनस तीन एक्स का होल क्यूब, बी माइनस तीन एक्स का होल क्यूब, इसके अपॉन में एक वी ये है, एक वी ये है, यानी वी स्क्वायर। ये वी स्क्वायर तो ऊपर चला जाएगा, आपको पता है, यहाँ जाना है इसे, तो यहाँ लिख देते हैं वी स्क्वायर। तो ये फार्मूला हमें मिला Kc का, ठीक है, किसका फार्मूला मिला, Kc का। इस तरीके से सारी चीज पता होनी चाहिए आपको क्या क्या है। देखो हमने क्या करा है, अभिक्रिया की समीकरण लिखी, प्रारंभ में मोलों की संख्या लिखी, साम्य पर मोलों की संख्या लिख ली। यदि बर्तन का आयतन वी लीटर है तो N2 का सक्रिय द्रव्यमान कितना होगा, इसके मोल बटे V, H2 का कितना होगा, इसके साम्य अवस्था पर मोल अपॉन V, NH3 का कितना होगा, इसके साम्य अवस्था पर मोल टू एक्स अपॉन वी। द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम से Kc का फार्मूला बनाया इस समीकरण को देखकर। NH3 के सक्रिय द्रव्यमान की घात दो, N2 का सक्रिय द्रव्यमान और H2 के सक्रिय द्रव्यमान की घात तीन। NH3 का सक्रिय द्रव्यमान हमने निकाला था टू एक्स अपॉन वी, घात दो है तो दो बार लिख दिया, वैसे आप ब्रैकेट में बंद करके स्क्वायर भी लिख सकते हो पूरे के ऊपर, ठीक है। N2 का सक्रिय द्रव्यमान कितना था, A, A minus X upon V, ये लिख लिया हमने। H2 का कितना था, B minus three X upon V, cube था तो हमने ऊपर नीचे का अलग अलग क्यूब कर दिया, वैसे आप पूरे को ब्रैकेट में बंद करके होल क्यूब लिख सकते हो, पर ये तो पहले से ही ब्रैकेट में है तो इसलिए हमने इसका अलग और इसका अलग कर दिया। दो वी से हमने ये दो घात काटी, एक घात यहाँ बच रही, एक घात यहाँ, वी स्क्वायर को हम ऊपर ले जाएंगे, वो ले गए वी स्क्वायर को ऊपर, और दो दूनी चार X square upon A minus X into B minus three X का होल क्यूब, ये फार्मूला आया। इसमें आपको पता होना चाहिए Kc क्या है, equilibrium constant on the basis of concentration.
फोर तो संख्या है, x क्या है, वियोजन की मात्रा, v क्या है, बर्तन का आयतन, कितने लीटर का बर्तन था जिसमें रिएक्शन आप चला रहे हो, A क्या है, A है नाइट्रोजन गैस के प्रारंभ में लिए गए मोलों की संख्या, और B क्या है, हाइड्रोजन गैस के मोलों की संख्या, स्टार्टिंग में कितने मोल आपने लिए थे। बाकी तो सब पता ही है आपको। अब आपको क्या निकालना है, Kp। चूंकि Kp is equal to Kc into R T की power delta N, delta N निकाल लो आप, दो और तीन और एक चार, दो में से चार गए माइनस के दो, तो Kp is equal to Kc into R T की घात माइनस के दो। ठीक है, आप इसे कैसे लिख सकते हो, Kp is equal to Kc का फार्मूला वहां से उतार लो, four x square V square upon A minus x B minus three x का होल क्यूब, आर टी की घात माइनस दो यहीं लिख देते हैं, चलो आर टी की घात माइनस के दो। वैसे आर टी की घात दो अपॉन में ले जाके प्लस की हो जाएगी, यदि आप लिखना चाहते हो तो ऐसे भी लिख सकते हो। मतलब मैं कैसे कह रहा हूँ समझ रहे हैं ना आप, ऐसे K P is equal to four x square V square upon A minus x into B minus three x की घात तीन, और यहाँ लिख दो आप आर टी की पावर दो। तो आप ऐसे भी लिख सकते हो भाई, ऊपर घात माइनस की दो थी तो नीचे तो प्लस की दो हो जाएगी ना, तो ऐसे भी लिख सकते हो आप। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं, बहुत आसान है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ होमवर्क के लिए, यहाँ लिख लो आप होमवर्क, एक क्वेश्चन लिख लो, उसे भी आपको सॉल्व करना है। रिएक्शन है N two gaseous plus O two gaseous reversible to NO gaseous. इस रिएक्शन के लिए आपको Kc का भी इसी तरीके से व्यंजक निकालना है और Kp का भी। अब हमारे देश के प्यारे प्यारे बच्चे जल्दी से पॉज करके लिखेंगे, लिख लो बेटे जल्दी, लिख लिया, ठीक है। तो बेटे मुझे उम्मीद है कि आपके समझ में आया होगा कि यदि कोई रासायनिक अभिक्रिया अर्थात उत्क्रमणीय अभिक्रिया आपको दी गई है तो उस अभिक्रिया के लिए आप Kc का और Kp का सूत्र या व्यंजक या मान किस तरीके से निकाल लोगे। और इसमें दो बातें ध्यान रखनी है, मोलों की संख्या वियोजन की मात्रा और द्रव्य अनुपाती क्रिया नियम। ठीक है, तो बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो, अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहो जिससे आप रिवीजन कर सको। ठीक है, तो thank you very much for watching this video. Okay bye. हाँ, एक बात का ध्यान रखना है कि आपको प्लेलिस्ट के अनुसार पढ़ना है। यदि आप केमिस्ट्री को वास्तविकता में समझना चाहते हो ना, तो आपको प्लेलिस्ट के अनुसार एक एक वीडियो को देखना चाहिए। ठीक है, ओके बाय।